एक बार फिर से आप लोगों का स्वागत हो गया है Easy Physics चैनल पर। बच्चे डिमांड कर रहे थे कि मैम हमको momentum, linear momentum, angular momentum notes दे दीजिए, समझा दीजिए। तो फिर से हम लेकर के आ गए हैं एक वीडियो जिससे आप अच्छे से तैयारी कर पाएँ। तो चलिए पहले लीनियर मोमेंटम ही समझ लेते हैं। Angular Momentum पढ़ने से पहले हम लोग लीनियर मोमेंटम देख लेते हैं। तो नोट्स के साथ साथ थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन भी ले लेते हैं हम लोग कि लीनियर मोमेंटम है क्या। लीनियर मोमेंटम जो है वो मेजरमेंट ऑफ द मोशन होता है। यदि कोई बॉडी चल रही है, मोशन में है, तो उसमें कितना मोशन होगा ये हम लीनियर मोमेंटम के टर्म्स में मेज़र करते हैं, ठीक है। और लीनियर मोमेंटम को पी से हम डिनोट करते हैं जनरली, और मैथमेटिकली या इसका फॉर्मूला जो होता है P is equal to M into V होता है, यानी कि product of mass and the velocity of the body. इसका यूनिट क्या हो जाएगा? अच्छा, पहले एक चीज़ और देख लेते हैं कि जो मोमेंटम होता है लीनियर मोमेंटम, ये एक वेक्टर क्वांटिटी है, क्योंकि मास तो स्केलर क्वांटिटी है, साथ में वेलोसिटी की हम बात कर रहे हैं, वेलोसिटी तो एक वेक्टर क्वांटिटी होती है, इसलिए ये लीनियर मोमेंटम भी एक इस वेक्टर क्वांटिटी हो गई। अब यहाँ पर हम इसकी यूनिट देख लेते हैं, तो मास की यूनिट हमारे पास किलोग्राम है और वेलोसिटी की मीटर पर सेकेंड या मीटर सेकेंड इनवर्स। इसको हम दूसरे शब्दों में न्यूटन सेकेंड भी लिख सकते हैं। इसका डायमेंशन देखेंगे तो किलोग्राम के लिए कैपिटल एम और मीटर के लिए एल, लंबाई के लिए एल और सेकेंड मतलब टाइम के लिए टी इनवर्स हो जाएगा। तो ये इसकी डायमेंशन हो गई। तो मेन फोकस तो अब हम लोगों को Angular Momentum पर करना है। चलिए Angular Momentum भी देख लेते हैं। बहुत अच्छे से समझने के लिए तो जो ओरिजिनल चीज़ें होती हैं वो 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 सबसे अच्छी होती हैं, यानी कि अगर हम फेस टू फेस क्लास में पढ़ते हैं तो वो पढ़ने का जो मज़ा आता है वो अलग बात है। वीडियो में हर चीज़ तो नहीं मिल पाएगी, लेकिन फिर भी कोशिश कर रही हूँ कि थोड़ा समझ में भी आता रहे और आपको नोट्स भी मिलते रहें, क्योंकि हमारे पास कई हमारे आसपास ऐसे बच्चे हैं जिनको नोट्स नहीं मिल पा रहे, बुक्स नहीं है, डेली किसी बीमार है या कुछ है, रेगुलर स्कूल नहीं आ पा रहे हैं, इसकी वजह से वो डिमांड कर रहे हैं। तो ऐसे बच्चों के लिए वीडियोस मैं लेकर के आई हूँ। चलिए देख लेते हैं Angular Momentum. सबसे पहले तो मैं बता दूँ, इसको पहले बहुत सारी बुक्स में हम देख रहे हैं जे से डिनोट किया जाता है और कई किताबों में एल से भी डिनोट किया जाता है, और आगे आप हायर स्टडीज़ करेंगे तो जे की जगह आपको एल ही मिलेगा। अभी हमने जे यहाँ पर ले लिया क्यों मैं हैबिचुअल हूँ जे के साथ में। चलिए स्टार्ट करते हैं। Angular Momentum क्या है? जब हम रोटेशनल मोशन बात कर रहे होते हैं, जब घूर्णी गति की बात कर रहे होते हैं, तो वहाँ पर हम लोग Angular Momentum की बात करते हैं। और Angular Momentum किसी बॉडी के लिए या पार्टिकल के लिए moment of the linear momentum, यानी कि अगर हम कहें तो रेखीय संवेग का घूर्णन होता है, घूर्णी of, of the linear momentum.
अब यहाँ पर देखेंगे कि इसको हम जे से अगर डिनोट कर रहे हैं तो जे is equal to क्या हो जाएगा, आर क्रॉस पी हो जाएगा। जे यहाँ पर देख रहे हैं आर मतलब position vector of the particle जो भी हम कंसिडर कर रहे हैं, और पी यानी कि उसका लीनियर मोमेंटम जो कि पहले से ही एक वेक्टर, वेक्टर क्वांटिटी है। अब इन दोनों का क्रॉस प्रोडक्ट हो रहा है, तो फाइनली क्रॉस प्रोडक्ट के बाद हमें पता है कि वेक्टर प्रोडक्ट के बाद हमको जो भी भौतिक राशि मिलेगी वो फिजिकल क्वांटिटी वेक्टर क्वांटिटी ही होगी। अब यहाँ पर क्या है, Angular Momentum एक वेक्टर क्वांटिटी है और उसकी डायरेक्शन जो है हम राइट हैंड स्क्रू रूल से निकालते हैं, जो क्रॉस प्रोडक्ट में आपने देखा होगा। अगर नहीं होगा तो हम इस पर भी अलग से एक वीडियो बना देंगे, आप, आप लोग कहेंगे तो। वैसे थोड़ा सा हम यहाँ पर देख लेते हैं कि अगर यहाँ पर हमने ये ओरिजिन माना है, यहाँ पर एक पार्टिकल पी कंसीडर कर लिया, पी लिखा नहीं मैंने क्योंकि फिर आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं। यहाँ पर कोई पार्टिकल हमने कंसीडर कर लिया है, ए पार्टिकल मान लेते हैं, और इस पार्टिकल का हमारा पोजीशन वेक्टर क्या है, वेक्टर आर है, ये वेक्टर आर। इस पर हमने, अ, फोर्स लगा करके इसको वेलोसिटी दी है, मूव कराया है, तो ये मोशन में आ गई है। So it's measurement of motion मतलब लीनियर मोमेंटम एम इंटू वेलोसिटी। जो हमने इसको वेलोसिटी दी है फोर्स लगा करके, जो वेलोसिटी इसके पास है, anyhow it is getting velocity v, तो, अ, कलेक्टिवली उसके पास जो लीनियर मोमेंटम बना वो क्या है, पी। तो जो वी की वेलोसिटी होगी वही, सॉरी, जो वी की डायरेक्शन होगी वही हमारी लीनियर मोमेंटम पी की डायरेक्शन होगी। तो ये इसकी पी की डायरेक्शन हो गई। अब यहाँ पर हम लोग, अ, बात कर रहे थे कि जे की डायरेक्शन कैसी होगी, तो यहाँ पर हम देखेंगे आर को हम पी या वेलोसिटी जो हमारी डायरेक्शन है इसके साथ ये मूव कर रहा है इस डायरेक्शन में, तो स्क्रू रूल में हम क्या करते हैं, उंगलियों के साथ साथ पी के डायरेक्शन में ऐसे हम मूव कराएँगे तो ये जो थंब होगा, थंब हमारा आप हाथ देख पा रहे होंगे ऊपर की डायरेक्शन में जा रहा है, ऐसे रोटेट कराएँगे इस पूरे आर को बाय अप्लाइंग this we और this linear momentum. Due to this linear momentum we are rotating this R with our hand. See the direction of finger, it is rotating this vector R and this thumb is denoting, uh, angular momentum J. तो ये अपवर्ड डायरेक्शन में वेक्टर जे डायरेक्शन में इसकी, uh, डायरेक्शन आ जाएगी जे एक्सिस पर। अब यहाँ पर देखेंगे हम, ये तो डायरेक्शन की बात हो गई। मैग्नीट्यूड के फॉर्म में अगर हम लिखें तो आर क्रॉस पी है, जिसको हम ए क्रॉस बी बराबर ए बी साइन थीटा लिखते थे, तो आर पी साइन थीटा हो जाएगा। अगर हम इसको लिखना चाहें तो हम ऐसे लिख सकते हैं, आर और साइन थीटा को एक ब्रैकेट में कर दीजिए, पी को अलग कर दीजिए। तो यहाँ पर क्या बन गया, ये आर साइन थीटा जो है जे बराबर आर परपेंडिकुलर इंटू पी। अब ये आर परपेंडिकुलर क्या है, चलिए थोड़ा सा समझ लेते हैं। यहाँ पर जैसे कोई वेक्टर ये ए है हमारे पास, ये वेक्टर ए है और ये थीटा है, तो यहाँ पर सिंपल हम देखेंगे, अगर हम ये ट्रायंगल कंप्लीट कर लें, ये ट्रायंगल कंप्लीट कर लें तो ये हमारा क्या हो जाएगा, परपेंडिकुलर हो जाएगा, ये हमारा बेस हो जाएगा और ये हमारा हाइपोटेनस हो जाएगा। अगर हम कॉस थीटा निकालेंगे तो क्या आएगा, कॉस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा अगर हम देखेंगे लाल बटे कक्का लगाएँगे या फिर आप क्या लगाते हैं, तो चलिए देखते हैं। कुछ लोग पढ़ते हैं लाल बटे कक्का, या आप लोग पंडित बद्री प्रसाद हर हर बोले पढ़ते हैं। तो यहाँ पर अगर हम ये देखेंगे किसका होता है, साइन का होता है, और ये वाला कॉस का, और ये टेन का रिलेशन होता है। तो साइन थीटा अगर आप निकालोगे तो क्या हो जाएगा, sine theta is equal to हो जाएगा परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनस, और कॉस थीटा निकालोगे तो क्या हो जाएगा हमारे पास, बेस अपॉन हाइपोटेनस या आधार बटे कर्ण। तो हमारा बेस, ये बेस हो जाएगा, बेस अपॉन हाइपोटेनस या कर्ण हो जाएगा। तो यहाँ पर देखिए ये जो हाइपोटेनस है this is a, ये ए है, वेक्टर ए है हमारे पास। वीडियो लंबा हो जाएगा इसको समझाने के लिए, लेकिन फिर भी कर लेते हैं। और यहाँ पर ये हमारा बेस हो जाएगा, और ये क्या हो गया, कॉस थीटा हो गया। तो बेस हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ए कॉस थीटा, ओके। और इसी तरह अगर हम साइन थीटा में करेंगे तो परपेंडिकुलर हमारा क्या निकल के आ जाएगा, ए साइन थीटा। ये हाइपोटेनस मतलब ए हो जाएगा, ए साइन थीटा। तो जो परपेंडिकुलर टर्म होता है वो क्या हो गया, ए साइन थीटा। इसी तरह से हमने जब ये आर साइन थीटा लिख दिया, मतलब हमने इसका ये क्या लिखा है, परपेंडिकुलर टर्म लिखा है, इसलिए हमने इसको आर परपेंडिकुलर लिख दिया। अगर इसी फॉर्मूले में हम आर को अलग कर दें, पी साइन थीटा को एक साथ लिख लें, आर को अलग कर दिया, पी साइन थीटा को एक साथ लिख लिया, तो ये पी साइन थीटा क्या बन गया। इसी तरह से फिर हम इसको समझ लेंगे कि पी साइन थीटा आया है, that means P का परपेंडिकुलर टर्म है ये। तो यहाँ पर हो गया R J is equal to R और पी साइन थीटा को हमने लिख दिया पी परपेंडिकुलर। तो जे होता है वो, उसको हम आर पी साइन थीटा या आर क्रॉस पी या R perpendicular with P multiplied with P और आर इंटू पी परपेंडिकुलर, मतलब यानी कि यहाँ पर साइन थीटा टर्म आता है तो ये परपेंडिकुलर टर्म्स ही, अ, कोणीय संवेग के लिए उत्तरदायी होते हैं। अब यहाँ पर एक और फॉर्मूला देख लेते हैं। अगर हम मैग्नीट्यूड की बात कर रहे थे तो जे बराबर क्या था, आर पी साइन थीटा। अगर थीटा 90 हो जाए, साइन थीटा 1 हो जाएगा, तो ये सिंपल फॉर्मूला हो जाएगा मैग्नीट्यूड में आर इंटू पी। आर तो ये हो गया, पी का फॉर्मूला क्या होता है, एम इंटू we, तो जे का फॉर्मूला क्या बन गया, एम वी आर. ये हम लोग एक पार्टिकल के लिए कंसीडर कर रहे हैं, ओवरऑल बॉडी के लिए करेंगे तो बहुत बड़ी बॉडी है तो उसको अलग-अलग पार्टिकल्स में हम उसको कंसीडर करेंगे, उसके बहुत सारे पार्टिकल्स होंगे, फिर उसको सम करेंगे। ये आगे और आप टॉपिक्स देखेंगे तो अगर डिमांड आएगी तो उन्हें भी एक्सप्लेन किया जाएगा। फिलहाल के लिए एक सिंपल वे में ये आपका Angular Momentum का टॉपिक है। मैं आपको यहाँ पर होल्ड करके, अ, नोट्स के लिए आपको थोड़ा सा टाइम दे देती हूँ। आप यहाँ से स्क्रीनशॉट कर सकते हैं, पॉज कर कर किसी भी तरह से आप ये नोट्स कंप्लीट कर सकते हैं। अब हम Angular Momentum की, अ, यूनिट देख लेते हैं। Angular Momentum की यूनिट क्या होगी, क्योंकि हमने फॉर्मूला पढ़ा है आर, आर क्रॉस पी, तो यहाँ पर इसकी यूनिट are की यूनिट ले लेंगे और पी की यूनिट ले लेंगे। तो unit of J is equal to, Unit of R into unit of P. तो आर मतलब ये पोजीशन वेक्टर है, मतलब ये लेंथ होगी तो इसलिए मीटर हो गया अगर हम एम के सिस्टम में देखेंगे। और पी एम इंटू वी होता है तो एम मतलब मास हो गया वहाँ पर, उसकी यूनिट क्या हो गई, किलोग्राम। और वेलोसिटी की मीटर पर सेकेंड होती है तो मीटर सेकेंड इनवर्स मैंने लिख दिया, ठीक है। तो ये कुल मिलाकर क्या हो गया, kilogram metre square second inverse, इसको हम जूल सेकेंड भी लिख सकते हैं, ठीक। अब यहाँ पर क्या है, डायमेंशन ऑफ जे की बात करेंगे तो ये हो गया किलोग्राम यानी कि मास की dimension capital M, metre square मतलब लेंथ की डायमेंशन एल स्क्वायर हो गई, और सेकेंड मतलब टाइम की डायमेंशन टी माइनस वन हो गई, इनवर्स हो गई। इस तरह से ये यूनिट और डायमेंशन भी हुआ। तो अब आप बस टॉपिक बताते रहिए, आपके लिए वीडियो आते रहेंगे जिससे कि आप सुविधा से पढ़ पाएँ और आपको हेल्प मिलती रहे। पूरा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।